नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे फाइनेंशियल एक्सप्रेस से लिए गए इस एडिटोरियल पर, जिसका शीर्षक है जस्टिस कांट बी सेलेक्टिव। और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय भारतीय संविधान प्रमुख प्रावधान के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार क्या है? इसका आधार है केरल के पत्रकार सिद्दीकी कप्पन की रिहाई के लिए अनुच्छेद 32 के तहत दायर बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका। मामला यह है, केरल के पत्रकार कप्पन को 5 अक्टूबर को गिरफ्तार किया गया था, जब वह 20 वर्षीय दलित महिला से कथित सामूहिक बलात्कार और हत्या की रिपोर्ट करने के लिए हाथरस जा रहे थे। तो इसी याचिका की सुनवाई के दौरान भारत के मुख्य न्यायाधीश एस ए बोबडे की अध्यक्षता वाली पीठ ने यह बात कही कि वे अनुच्छेद 32 के तहत दायर याचिका को हतोत्साहित कर रहे हैं, क्योंकि इनका यह मानना है कि अनुच्छेद 32 के तहत दायर याचिकाओं की भरमार है। वहीं इस मामले की सुनवाई के दौरान कप्पन के वकील से सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश ने यह बात पूछी कि पत्रकार के बेल के लिए उन्होंने उच्च न्यायालय में याचिका क्यों नहीं दाखिल की। तो अब यहां पर यह जो घटना है और इस घटना पर सर्वोच्च न्यायालय का जो वक्तव्य आया है उस पर विस्तार पूर्वक चर्चा करने से पूर्व हम यह देखते हैं कि अनुच्छेद 32 है क्या। तो भारतीय संविधान के भाग 3 में मूल अधिकार का वर्णन किया गया है और इसी भाग 3 के अंतर्गत अनुच्छेद 32 भी शामिल है। अनुच्छेद 32 में संवैधानिक उपचार का प्रावधान है, जिसके अनुसार भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति के अगर भाग 3 में प्रदत्त मूल अधिकारों का उल्लंघन होता है तो उस व्यक्ति के मूल अधिकारों को लागू कराने का कार्य किसका है? सर्वोच्च न्यायालय का है। मतलब यहां पर यह है कि सर्वोच्च न्यायालय भाग 3 के अंतर्गत जो मूल अधिकार व्यक्तियों को दिए गए हैं उन मूल अधिकारों को लागू करने से संबंधित निर्देश, आदेश और रिट को जारी कर सकती है।
अगर हम रिट की बात करें तो यह रिट पांच प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? तो पहला बंदी प्रत्यक्षीकरण मतलब हेबियस कॉर्पस। इसका अर्थ यहां पर यह है कि अगर किसी व्यक्ति को विधि के विपरीत गिरफ्तार किया गया है तो बंदी प्रत्यक्षीकरण के अंतर्गत वह व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर सकता है। दूसरा रिट परमादेश मतलब मैंडमस। इसके अंतर्गत यह प्रावधान है कि लोक सेवक, सरकार और न्यायालय वैधानिक तरीके से कार्य कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट परमादेश रिट के द्वारा इसको सुनिश्चित करता है। तीसरा प्रतिषेध मतलब प्रोहिबिशन। इसमें क्या है कि सुप्रीम कोर्ट इस रिट के द्वारा न्यायिक या अर्ध न्यायिक संस्था के द्वारा जिस मामले की सुनवाई की जा रही होती है उस पर रोक लगा देता है। ऐसा इसलिए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को यह लगता है कि यह जो मामला जिस पर ये संस्थाएं सुनवाई कर रही हैं यह उनके क्षेत्राधिकार में नहीं है। चौथा रिट उत्प्रेषण मतलब सर्टियोररी। देखें इसके अंतर्गत क्या प्रावधान है। इस रिट के द्वारा सुप्रीम कोर्ट न्यायिक या अर्धन्यायिक या प्रशासनिक प्राधिकारियों के द्वारा दिए गए आदेश की पुनर्परीक्षा करती है। और पांचवां और अंतिम रिट, क्या नाम है इसका? अधिकार परीक्षा मतलब क्यो वारंटो। इसके द्वारा सुप्रीम कोर्ट लोक सेवक से यह पूछती है कि उस पद को धारण करने का उसके पास क्या आधार है। अब हमें यह पता है कि राष्ट्रीय आपात के दौरान मतलब इमरजेंसी के दौरान राष्ट्रपति संवैधानिक प्रावधान के अनुसार याचिका दायर करने के इस अधिकार को निलंबित कर सकती है। और याचिका दायर करने का कौन सा अधिकार? वह अधिकार जो अनुच्छेद 32 के अंतर्गत लोगों को प्राप्त हुआ है। 1948 ईस्वी में संविधान सभा में बहस के दौरान डॉक्टर अंबेडकर ने अनुच्छेद 32 को संविधान की आत्मा की संज्ञा दी थी। तो यहां पर हमने अनुच्छेद 32 का उल्लेख किया। अब थोड़ी चर्चा अनुच्छेद 226 की भी करते हैं। वह इसलिए क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय ने अपने कई निर्णयों में कहा है कि जब उच्च न्यायालय में अनुच्छेद 226 के तहत राहत प्रदान की जा सकती है तो पीड़ित पक्ष को सबसे पहले उच्च न्यायालय के पास ही जाना चाहिए। तो अनुच्छेद 226 के तहत भाग तीन के द्वारा प्रदत्त मूल अधिकारों को लागू कराने के साथ साथ किसी अन्य उद्देश्यों के लिए भी उच्च न्यायालय को रिट जारी करने की शक्ति है। और यहां पर यह जो किसी अन्य उद्देश्य के लिए इसका जिक्र है तो इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कि किसी सामान्य कानूनी अधिकार का प्रवर्तन।
इसलिए उच्च न्यायालय का अधिकार क्षेत्र रिट को लेकर सर्वोच्च न्यायालय की तुलना में काफी व्यापक है, क्योंकि केवल मौलिक अधिकारों के हनन की स्थिति में ही सर्वोच्च न्यायालय रिट जारी कर सकता है, लेकिन उच्च न्यायालय को किसी अन्य उद्देश्य के लिए भी रिट जारी करने का अधिकार है। तो अनुच्छेद 32 एक मौलिक अधिकार है जो सर्वोच्च न्यायालय को निर्देश, आदेश और रिट जारी करने का अधिकार देता है। वहीं अनुच्छेद 226 एक संवैधानिक अधिकार है जो मौलिक अधिकारों और अन्य अधिकारों के प्रवर्तन के लिए एक निर्देश, आदेश और रिट जारी करने के लिए उच्च न्यायालय को अधिकार देता है। अब हम बात करते हैं अनुच्छेद 32 पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिए गए हालिया निर्णय पर। तो पहला मामला ही है किसका? सिद्दीकी कप्पन मामला का। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने पूछा क्या कि याचिकाकर्ता ने उच्च न्यायालय में अपील क्यों नहीं की। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बात कही कि इस पर केंद्र और राज्य सरकार की प्रतिक्रिया भी मांगी जा रही है। दूसरा मामला कौन सा है? वरावारा राव मामला। वरावारा राव ये तमिल कवि हैं और 2018 ईस्वी से जेल में बंद हैं। इनके स्वास्थ्य की स्थिति में गिरावट को देखते हुए इनकी पत्नी ने अनुच्छेद 32 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की, जिसका उद्देश्य इनका बेल कराना है। तो सुप्रीम कोर्ट ने बॉम्बे हाई कोर्ट को निर्देश दिया कि वरावारा राव के बेल याचिका पर जल्द से जल्द सुनवाई की जाए, क्योंकि सितंबर माह से यह मामला पेंडिंग है। वहीं महाराष्ट्र मुख्यमंत्री मानहानि मामला, इसके अंतर्गत नागपुर के एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया और इस व्यक्ति ने अनुच्छेद 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस व्यक्ति को यह बात कही कि इसे पहले उच्च न्यायालय में याचिका दाखिल करनी थी। एक और अन्य महत्वपूर्ण मामला वह है महाराष्ट्र विधानसभा सचिव मामला। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने सचिव को यह निर्देश दिया कि 2 सप्ताह के भीतर सचिव यह बताएं कि उनके विरुद्ध अवमानना कार्यवाही क्यों नहीं प्रारंभ की जाए। अब यह क्या मामला है वो देखिए। सुशांत सिंह राजपूत मौत के मामले में अर्नब गोस्वामी के द्वारा जो उनका रिपब्लिक टीवी चैनल है उस पर कार्यक्रम चलाया गया। तो उस कार्यक्रम को लेकर महाराष्ट्र विधानसभा विशेषाधिकार समिति ने अर्नब गोस्वामी के विरुद्ध विशेषाधिकार हनन नोटिस जारी किया। उन पर यह आरोप लगाया गया कि राजपूत मौत के मामले में गोस्वामी ने अपने टीवी पर जो कार्यक्रम प्रसारित किया उसमें गोस्वामी ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री पर निष्क्रियता का आरोप लगाया। इस कारण उनके विरुद्ध विशेषाधिकार हनन की नोटिस जारी की गई है।
अब इस विशेषाधिकार नोटिस के विरुद्ध अर्नब गोस्वामी ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की। इस पर महाराष्ट्र विधानसभा के सचिव हैं, उन्होंने गोस्वामी को पत्र लिखा। तो सुप्रीम कोर्ट ने सचिव के द्वारा जो पत्र लिखा गया उस पर यह बात कही है कि सचिव का कार्य न्याय प्रशासन में प्रत्यक्ष हस्तक्षेप जैसा लगता है और ऐसा लगता है कि सचिव याचिकाकर्ता को दंड देने की धमकी दे रहा है। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने यह बात भी कही कि अनुच्छेद 32 के तहत याचिकाकर्ता सुप्रीम कोर्ट में आ सकता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में आने के बाद ही उसके मूल अधिकार की रक्षा होगी। वहीं अगर 70 वर्षों के प्रमुख फैसले पर हम गौर करें जो अनुच्छेद 32 के संदर्भ में है, तो एक महत्वपूर्ण मामला है रोमेश थापर बनाम मद्रास राज्य 1950, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही अनुच्छेद 32 मूल अधिकारों को लागू कराने के लिए गारंटी के साथ उपचार देता है। इसी मामले में सुप्रीम कोर्ट ने यह बात भी कही कि न्यायपालिका का गठन न केवल मूल अधिकारों की रक्षा के लिए बल्कि मूल अधिकारों के संरक्षक के रूप में भी की गई है। वहीं एक दूसरा मामला है एडीएम जबलपुर बनाम एस एस शुक्ला 1976 ईस्वी, और इस पर जो सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया था तब आपातकाल की स्थिति थी, तो उस समय के अनुसार सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही थी कि अनुच्छेद 32 के तहत मूल अधिकारों का अगर उल्लंघन होता है तो इससे संबंधित मामलों तक सुप्रीम कोर्ट की पहुंच सीमित है। अगर इस मामले पर संविधान विशेषज्ञों के विचार को लें तो उनके अनुसार अंत में यह सुप्रीम कोर्ट और प्रत्येक जज की विवेकाधीन शक्ति है कि कोई मामला जिस पर सुनवाई पहले हाई कोर्ट में हो सकती है उसमें हस्तक्षेप की आवश्यकता है या आवश्यकता नहीं है। अब हम वापस आ जाते हैं सिद्दीकी कप्पन मामले पर। इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा जो कहा गया है, अगर हम उसका अर्थ निकालें तो अर्थ यह निकलता है कि अगर सभी मामले सीधे सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे तो सुप्रीम कोर्ट में लंबित मामलों की संख्या बढ़ती चली जाएगी। वहीं सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश ने यह बात भी कही है कि यह सही है कि याचिका को दायर करने की अगर प्रक्रिया की बात की जाए तो वह अधीनस्थ न्यायालय से ही प्रारंभ होता है, परंतु यह बात भी सही है कि अधीनस्थ न्यायालयों में लंबित मामलों की संख्या बढ़ रही है और लंबित मामलों की संख्या जितनी ज्यादा बढ़ेगी निर्णय देने में उतनी ही देर होगी। अगर लंबित मामलों की हम बात करें तो अधीनस्थ न्यायालय और उच्च न्यायालयों में लंबित मामलों की संख्या कितनी है? 4.1 करोड़। और यह संख्या बढ़ी है महामारी के कारण, जब न्यायपालिका की सामान्य क्रियाकलाप प्रभावित हुई थी महामारी के प्रसार को रोकने के लिए देशव्यापी लॉकडाउन के कारण। हालांकि सरकार के द्वारा ई कोर्ट मिशन के तहत न्यायपालिका का डिजिटलीकरण किया जा रहा है।
परंतु इसकी रफ्तार बहुत ही धीमी है। वहीं दूसरी तरफ अधीनस्थ न्यायालयों और उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों के जितने सैंक्शन पद हैं या पोस्ट हैं, उसकी तुलना में न्यायाधीशों की संख्या कम है। अगर हम लंबित मामलों की बात करें तो यह सही है कि कई ऐसे लंबित मामले होते हैं जिन पर त्वरित राहत की अपेक्षा होती है और तब अनुच्छेद 32 ही उन मामलों में राहत प्रदान कर सकता है। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट को अनुच्छेद 32 के तहत दायर याचिका पर चयनात्मक या सेलेक्टिव रवैया नहीं अपनाना चाहिए और सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को यह बात ध्यान रखनी चाहिए कि अनुच्छेद 32 के द्वारा मूल अधिकारों के सतत प्रवाह को बनाए रखने की जो व्यवस्था भारतीय संविधान में की गई है, उस पर प्रतिबंध विशेष परिस्थिति में ही संभव है। यह परिस्थिति या तो राष्ट्रीय आपात की हो सकती है या तब हो सकती है जब स्वयं संविधान इसमें संशोधन की अनुमति देता हो। इस प्रकार हमने इस संपादकीय के माध्यम से अनुच्छेद 32 के प्रयोग के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए हालिया वक्तव्य पर चर्चा की। ये रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए हालिया वक्तव्य की समीक्षा करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.